आप लोग देख रहे हैं जम्मू परि इस समय की बड़ी खबर जो है वो आपको जम्मू जिले से जो है वो बताने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर आपने अक्सर ये सुना होगा कि पुलिस जो है वो लोगों को गिरफ्तार करती है, लेकिन एक हैरान करने वाली खबर इस समय की जम्मू से आपको सुना रहे हैं। यहाँ पर आपको बता दे चलें कि एक पुलिसकर्मी को जो है वो गिरफ्तार किया गया है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। ये खबर सुनकर आपको यकीन नहीं हो रहा होगा कि ऐसा कभी जो है वो जम्मू से मामला जो है वो सामने आ सकता है, लेकिन ये कहें कि काफी ज्यादा शर्मसार कर देने वाला मामला जो है वो इस समय जम्मू के चिनौर पुलिस पोस्ट से सामने आया। यहाँ पर आपको बता दे चलें कि एक पुलिस कर्मी को जो है वो एंटी करप्शन ब्यूरो द्वारा चार हजार की रंगे हाथों रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया गया है। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। लगातार जम्मू में, जम्मू कश्मीर की अगर बात करें तो करप्शन के मामले जो है वो सामने आ रहे हैं। वहीं एंटी करप्शन ब्यूरो भी जो है वो लगातार इन रिश्वतखोरों को जो है वो गिरफ्तार कर रही है। लेकिन इस बीच की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जम्मू जिले के पुलिस पोस्ट चिनौर से। यहां पर एंटी करप्शन ब्यूरो के हाथ में एक बड़ी कामयाबी लगी है और इस बार जो है वो एक पुलिसकर्मी को जो है वो रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया है। इस पुलिसकर्मी का नाम जो है हम आपको बताएंगे, जिसका नाम जो जानकारी हमारे पास है ये सोर्सेज के मुताबिक, उसके मुताबिक इसका नाम मोहम्मद सुल्तान है, जो कि जम्मू जिले की पुलिस पोस्ट चिनौर में ये तैनात था और इसने जो है वो किसी शख्स से चार हजार की रिश्वत लेने की जो है वो मांग करी थी और जैसे ही वो शख्स उससे मांग की गई तो उसने एंटी करप्शन ब्यूरो के इस हवाले से जानकारी दी और एंटी करप्शन के साथ जब वो वहां पर इससे रिश्वत देने के लिए गया तो एंटी करप्शन ब्यूरो द्वारा इसे मौके पर ही जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। आप समझ सकते हैं कि किस तरह के हालात जो है वो लगातार जम्मू कश्मीर के बनते जा रहे हैं। यहाँ ये लोग जो है वो लाखों के हिसाब से जो है वो सरकारी खजाने से तनख्वाहें भी लेते हैं, लेकिन शायद इनका पेट जो है वो उससे भी नहीं भरता होगा। यहाँ पर किसी के साथ भी, किसी के साथ भी कोई भी वारदात पेश आती है तो वो सबसे पहले पुलिस के आगे जाते हैं, लेकिन जब पुलिस ही ऐसे काम करेगी तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अब आने वाले वक्त के हालात जो है वो किस तरह के हो सकते हैं। फिलहाल इस समय की बड़ी खबर जो है वो जम्मू जिले के पुलिस पोस्ट चिनौर से है और आपको याद होगा कि इससे पहले दो हज़ार बीस में भी जो है पुलिस पोस्ट चिनौर से एक ऐसा ही मामला सामने आया था। यहां पर एएसआई को जो है वो रिश्वत ले, लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया था, लेकिन ये दो हज़ार बीस के बाद एक और मामला जो है वो इसी पुलिस पोस्ट चिनौर से सामने आया। यहां पर एक पुलिसकर्मी जिसका नाम हम आपको बताएंगे मोहम्मद सुल्तान इनका नाम है, जो कि रिश्वत लेते हैं लोगों से और आज इन्हें रिश्वत लेना जो है महंगा पड़ गया। ऐसे ना जाने कई सारे पुलिस ऑफिसर होंगे जो लोगों से रिश्वत लेने का काम करते हैं और आ, हमारे लोग भी जो है वो उनके खिलाफ आवाज उठाने से जो है वो डरते हैं। लेकिन सल्यूट करना होगा एंटी करप्शन ब्यूरो को और उस शख्स को जिसने इस लुटेरे पुलिसकर्मी के खिलाफ आवाज उठाने की जहमत की और एंटी करप्शन ब्यूरो को इसके बारे में जानकारी दी ताकि ऐसे करप्ट ऑफिसरों को जो है वो सीधा सलाखों का रास्ता दिखाया जाए, क्योंकि साफ तौर पर यह जाहिर होता है कि ये ऑफिसर जो है वो नौकरी करने के काबिल नहीं है, क्योंकि एक तो सरकारी कुर्सी पर ये बैठे हैं लेकिन वो शायद इन्हें उससे गुजारा इनका नहीं होता है और जिसके चलते लोगों से ये जो है वो रिश्वत की मांग जो है वो करते हैं। आखिरकार क्या बताते होंगे ये भी अपने परिवार को, अपने बच्चों को कि हमने जो है पैसे कहां से लाए हैं। काफी ज्यादा हैरानगी है, लेकिन एंटी करप्शन ब्यूरो की लगातार इस तरह के रिश्वतखोरों के खिलाफ जो है वो इनके ऊपर गांज जो है वो गिरती जा रही है और इस बार गांज जो है वो जम्मू जिले की ही पुलिस पोस्ट चिनौर में जाकर जो है वो एंटी करप्शन ब्यूरो की गिरी है, जिसमें एक चार हजार की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों एक पुलिसकर्मी जिसका नाम मोहम्मद सुल्तान है, इसे गिरफ्तार किया गया और अब आगे की जांच जो है वो की जा रही है। एसएसपी जम्मू साहब से भी ये अपील करेंगे कि जनाब अब आप भी हरकत में आ जाइए। जिस तरह से सांबा के एसएसपी लगातार हरकत में हैं, वहां पर लगातार वो जो है वो इस तरह के ऑफिसरों के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं, तो अब आपको भी जो है वो हरकत में आना होगा और इस तरह के करप्ट ऑफिशियल्स के खिलाफ जो है वो सख्त कदम उठाने की जरूरत है, ताकि इस तरह से आम लोगों को जो है वो इन रिश्वतखोरों से जो है बचाया जा सके। बड़ी खबर थी जम्मू से, यहां पर एक पुलिस पोस्ट चिनौर में तैनात पुलिसकर्मी को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया है और चार हजार की इसने रिश्वत की डिमांड करी थी। ना जाने इसने कितने लोगों से इस तरह से रिश्वत ली है, वो जांच के बाद ही पता चलेगा। लेकिन आप लोग अपनी राय जरूर दें कि ऐसे लोगों के खिलाफ किस तरह की कार्रवाई जो है वो होनी चाहिए। Camera person.